आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, इस क्वेश्चन में क्या गिवन है हमको, n arithmetic means are inserted between 2 and 38। तो इन दो नंबर के बीच में हमने एन अर्थमेटिक मीन इंसर्ट कर दिए। If third A M is 14 then n is equals to what, ठीक है। थर्ड ए एम की वैल्यू 14 है तो एन की वैल्यू बतानी है और ये चार ऑप्शन गिवन है। सो देखते हैं कौन सा सही आंसर होता है। देखो पहली टर्म अपनी 2 है, ठीक है, यहाँ से अपनी जो फर्स्ट टर्म है वो है 2 के इक्वल और जो लास्ट टर्म है वो 38 के बीच में है, ठीक है, 38 है। और इन दोनों टर्म्स के बीच हमने एन अर्थमेटिक मीन घुसा दी, यानी ए वन, ए टू, ए थ्री, ठीक है, ऐसे इंसर्ट कर दिया हमने n arithmetic mean A N, ठीक है। तो ये अपनी टोटल कितनी टर्म्स हो गई, देखो ये तो एन अर्थमेटिक मीन हमने इंसर्ट करे हैं और एक टर्म ये है, एक टर्म ये है, so total n plus two terms हो गई सीरीज के अंदर। ये जो एपी सीरीज बन रही है अपनी, इसके अंदर total n plus two terms हो गई अपनी, ठीक है। अब देखो हमको पता है कि जो ए एन का फॉर्मूला होता है वो हो जाता है a plus n minus one into D के बराबर। यहाँ पर ए होता है फर्स्ट टर्म, एन होता है नंबर ऑफ टर्म्स, डी होता है अपना कॉमन डिफरेंस, ठीक है। और ए एन होता है अपनी जो एन टर्म निकालते हैं अपनी, जो देखो ये लास्ट टर्म 38 है तो 38 हो जाएगा यहाँ पर इक्वल्स टू ए तो अपना 2 है फर्स्ट टर्म। अब एन नंबर ऑफ टर्म्स कितनी है, देखो एन तो अर्थमेटिक मीन है और दो टर्म ये है अपनी, तो एन प्लस टू टर्म्स है, तो यानी n plus two minus one into D, ठीक है। अब यहाँ से देखो ये हो गया 2 इधर ले जाएंगे तो 36 इक्वल्स टू इधर से क्या मिल रहा है n plus one into D के बराबर। इसको ले लेते हैं क्वेश्चन नंबर 1। अब हमको गिवन है कि जो थर्ड अर्थमेटिक मीन है उसकी वैल्यू 14 है, तो थर्ड ए मतलब 1 2 3 ये वाला, यानी ए थ्री की वैल्यू 14 गिवन है। पर जो ए थ्री ये कौन सी टर्म है मेरी, फर्स्ट टर्म ये है, second term, third term, fourth term, तो यानी फोर्थ टर्म जो है सीरीज की वो 14 के इक्वल है। देखो मतलब फोर्थ टर्म जो होगी सीरीज की 14 के इक्वल होगी ना अपनी, तो मतलब 14 इक्वल टू फोर्थ टर्म। अब फोर्थ टर्म है a plus four minus one into D के बराबर, सो 14, अब ए तो 2 है प्लस थ्री डी, ठीक है। तो ऐसा कॉमन डिफरेंस मिल जाएगा आपको twelve equals to three D, that's implies common difference की वैल्यू यहाँ से सोल्व करके 4 के इक्वल आ गई। अभी डी की वैल्यू इसमें पुट कर दूंगा तो आपको एन की वैल्यू मिल जाएगी यहाँ से, ठीक है। तो इसी क्वेश्चन में पुट कर रहे हैं हम यहाँ पर thirty six equals to n plus one into, अब डी की वैल्यू 4 आई है यहाँ से, अब 4 डिवाइड में आएगा nine equals to n plus one, तो सॉल्व करके एन की वैल्यू कितनी आएगी 8 के इक्वल। तो यानी आपने total 8 arithmetic mean insert करे हैं 2 और 38 के बीच में, तो एन की वैल्यू हो जाएगी 8, यानी ऑप्शन नंबर सी मेरा मैच कर रहा है, ये हो जाएगा इसका answer. Okay, thank you friends.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।